Hello friends, online Navya academy में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि आजकल हम civics और हिस्ट्री की सीरीज़ चला रहे हैं। तो civics की सीरीज़ में एक नया टॉपिक आपके साथ लेके चल रहा हूँ। भारतीय संविधान में संवैधानिक और असंवैधानिक निकाय क्या-क्या हैं, constitutional and non constitutional bodies, what is constitutional, constitutional body and what is unconstitutional bodies. तो इसके बारे में आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, क्या होती हैं और क्या कौन-कौन सी हमारी constitutional बॉडी हैं, यानी कि संवैधानिक निकाय हैं, कौन-कौन से असंवैधानिक निकाय हैं, स्थापना कब हुई थी, क्या उनके, अ, सारी चीज़ें होती है, उसके बारे में आज डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि संवैधानिक निकाय और असंवैधानिक निकाय क्या है। लेकिन इससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें और ऑल का जो नोटिफिकेशन आता है, ऑल का नोटिफिकेशन बेल आप ऑन कर लीजिएगा, ताकि जो भी यहाँ से वीडियोज़ अपलोड होती है वो हमेशा जल्द से सबसे पहले आपके पास आ सके, वो भी फ्री में। अभी प्रेजेंट टाइम में लॉकडाउन चल रहा है, तो घर पे आप अपनी पढ़ाई के साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ मत करिए, अपनी पढ़ाई को आप निरंतर रखिए, क्योंकि कोरोना चला जाएगा। ठीक है, क्यों ना कोई किसी न किसी जो चीज़ आई हुई उसका अंत होना ज़रूरी होता है। ठीक है, वो होगा ही होगा, वो जाएगा जाएगा, लेकिन उस चक्कर में आप खुद की पढ़ाई के साथ कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, अपनी पढ़ाई को आप कंटिन्यू बनाए रखें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. तो ये था आपके पास, ये है आपका civics का टॉपिक। संवैधानिक निकाय होता है कि जब संविधान लागू हुआ था वो पहले से संविधान में थे, मतलब संविधान बनने तक, जब संविधान बनकर तैयार हुआ था तब वो उसमें मौजूद थे। ठीक है, और असंवैधानिक निकाय यानी कि संविधान लागू यानी कि सीधी सी बात है 26 जनवरी 1950 के बाद जो भी चीज़ें जोड़ी गई वो हमारी हो जाएंगी। यहाँ पे 26 जनवरी 1950 के बाद जो भी चीज़ें जोड़ी गई है वो हमारी असंवैधानिक निकाय में आ जाती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बात आती है कि संवैधानिक निकाय कौन-कौन से होते हैं और असंवैधानिक निकाय कौन-कौन से होते हैं। संवैधानिक निकाय होते हैं यानी कि जो पहले से ही थे, निर्वाचन आयोग पहले से था, लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। लोक सेवा आयोग की बात करें तो 1919 के अधिनियम और 1926 में फिर इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, वित्त आयोग ऑलरेडी था, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा का पद पहले से था, जिसको हम कैग बोलते हैं, controller and auditor general of India. और भारत के महान्यायवादी, तो अगर सेंट्रल की बात करें तो महान्यायवादी होता है, और यही पद जो होता है वो अगर राज्य की बात करें तो उसे महाधिवक्ता के नाम से जाना जाता है। तो भारत के महान्यायवादी, महाधिवक्ता, ये तो आपके थे संवैधानिक पद। मेन तौर पे क्वेश्चन देखिए, इनके बारे में मैं अलग से देखिए नियंत्रक महालेखा परीक्षक, महान्यायवादी और महाधिवक्ता के बारे में आपको समझा चुका हूँ। आप जो constitutional जो भी, अ, पोस्ट है या संवैधानिक पदों के बारे में विभिन्न पदाधिकारियों का जो मैंने video डाला हुआ है, अपलोड किया हुआ, आप उसे देख सकते हैं, वहाँ से आपको पूरी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। रही बात निर्वाचन आयोग, लोक सेवा आयोग की, तो इसके बारे में मैं जल्द ही जब हमारा जो सीरीज चल रही है उसी सीरीज में आपको इस, इससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स भी डिस्कस करूँगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो मेन अभी हमारे पास है असंवैधानिक निकाय, जहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली बनकर आते हैं, जैसे निर्वाचन आयोग से है तो निर्वाचन आयोग से कई बार इसके आर्टिकल्स पूछ लेता है।
ठीक है, तब आते हैं असंवैधानिक असंवैधानिक निकाय जो होते हैं, इसमें योजना आयोग, जिसको प्रेजेंट टाइम में नीति आयोग के नाम से जाना जाता है, ठीक है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, लोकपाल, केंद्रीय सूचना आयोग और केंद्रीय सतर्कता आयोग। हमेशा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं योजना आयोग से पूछा जाता है, मानवाधिकार आयोग से, राष्ट्रीय विकास परिषद से, और प्रेजेंट टाइम की बात अगर करो तो लोकपाल जो 2019 में बना हुआ है, जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से आपके पास ये क्वेश्चंस बनकर आते हैं, लोकपाल या लोकायुक्त जो है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इनके फैक्ट्स देखते हैं जिनसे क्वेश्चन बनकर आते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास आता है योजना आयोग। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? 15 मार्च 1950। देखिए 15 मार्च 1950 को इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। तो 15 मार्च 1950 को इसकी स्थापना हुई थी। देखिए भारत का संविधान जो बनकर तैयार कब हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को, ठीक है, 1949 को। तो मतलब उसके बाद पहले से जो संविधान में तो, तो संवैधानिक हो गए और इसके बाद जो बने हुए हैं वो क्या हो गए? असंवैधानिक हो गए। तो 15 मार्च 1950 को इसकी स्थापना हुई है। और बात करें इसकी संरचना की, तो संरचना यानी कि इसका जो स्ट्रक्चर होता है योजना आयोग का, उसको बोलते हैं, उसमें होता है एक अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है और अन्य सदस्य होते हैं और एक सचिव होता है। अध्यक्ष जो होता है योजना, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है। योजना आयोग का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री, ठीक है। उपाध्यक्ष किसी को भी नियुक्त किया जा सकता है, जैसे कि प्रेजेंट टाइम में राजीव कुमार है। पहले उपाध्यक्ष की अगर बात करें तो अभी जो इनसे पहले जो थे वो थे अरविंद पनगड़िया, ठीक है। अभी मैं बात करूंगा इसके बारे में। अन्य जो इसमें सदस्य होते हैं वो सदस्य कौन होते हैं? राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेश जहां पर विधानसभा होगी वहां मुख्यमंत्री ऑब्वियसली होगा ही होगा, जैसे दिल्ली और पांडिचेरी है, ठीक है। देखिए हर केंद्र शासित सब में मुख्यमंत्री नहीं होगा, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेशों का जो शासन होता है वो राष्ट्रपति के द्वारा चला जाता है और वो किसी भी व्यक्ति के अकॉर्डिंग उसको चलवा सकता है या चलाया जा सकता है, जिसको लेफ्टिनेंट जनरल के नाम से जाना जाता है या प्रशासक या उपराज्यपाल, कोई भी नाम दिया जा सकता है, ठीक है। तो राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री इसके सदस्य होते हैं, सचिव किसी को भी नियुक्त किया जा सकता है। अब बात आती है अभी प्रेजेंट टाइम में इसको 1 जनवरी 2015 को, 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग का नाम बदलकर क्या किया गया है? नीति आयोग किया गया है। क्या किया गया है? नीति आयोग किया गया है, ठीक है। नीति आयोग, इसके अब योजना आयोग को नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। तो अब आपके पास क्वेश्चन इस तरीके से आ गया कि नीति आयोग का जो अध्यक्ष है वो कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। और जब नीति आयोग पहली बार बना था तब अध्यक्ष यानी कि प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा, यानी कि नीति आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? प्रधानमंत्री मोदी जी, ठीक है। और बात करें उपाध्यक्ष कौन थे तो पहले पहले थे अरविंद पनगड़िया, प्रेजेंट टाइम में तो राजीव कुमार है, लेकिन पहले कौन थे? इनसे पहले कौन थे? अरविंद पनगड़िया थे, ठीक है। अब पंचवर्षीय यानी कि अब जो बात आती है कि इसका काम क्या होता है, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के लिए पंचवर्षीय प्रारूप बनाना और उसको उसकी संस्तुति या उसको करने के लिए, प्रस्तुत करने के लिए उत्तरदायी होता है, ठीक है। अब आज बात करते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद की। तो राष्ट्रीय विकास परिषद और योजना नीति आयोग में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ ईयर का डिफरेंस है, बाकी दोनों का काम सेम होता है, ठीक है। स्ट्रक्चर भी दोनों का सेम है।
तो चलिए ठीक है, नेक्स्ट देखिए राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना जो उसकी इसकी 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी। राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुई थी, ठीक है। अब बात करते हैं इसके जो इसका मेन जो है कि स्ट्रक्चर क्या होता है। देखिए मैंने जैसे ऊपर बताया कि अध्यक्ष होता है, अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, उपाध्यक्ष होता है, अन्य सदस्य कौन कौन से होते हैं? राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्यमंत्री होते हैं। सचिव की अगर बात करें तो जो योजना आयोग का जो सचिव होगा वही राष्ट्रीय विकास परिषद का भी सचिव होता है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, केंद्रीय सतर्कता आयोग। केंद्रीय सतर्कता आयोग इसकी स्थापना वैसे तो हुई थी 1964 में, लेकिन पूर्ण तौर पे इसको जो दर्जा दिया गया वो 2003 में दिया गया था, ठीक है। केंद्रीय सतर्कता आयोग का मुख्यालय कहाँ है? वो है दिल्ली में। राष्ट्रपति द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है, जो भी सदस्य होते हैं इसकी इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इनका कार्यकाल चार वर्ष या साठ वर्ष जो भी पहले होता है वो कार्यकाल इनका होता है। चार वर्ष या साठ वर्ष का पहले जो भी हो उसका मतलब क्या होता है? तो जैसे विभिन्न पदाधिकारियों से संबंधित मैं वीडियो आपके पास अपलोड कर चुका हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप देख सकते हैं कि इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। अब इसका काम होता है कि किसी भी, अगर मान लीजिए कोई कर्मचारी, चाहे वो केंद्रीय कर्मचारी हो चाहे वो राज्य कर्मचारी हो, किसी भी कर्मचारी को या कोई भी कर्मचारी अगर भ्रष्टाचार करते हुए पकड़ा जाता है या किसी भी उसने कोई भी अपराध किया है, तो भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम जो था, एक्ट जो था 1988 के तहत उसकी अपराध किया अगर उसने किया हुआ है, इसमें इस दायरे में आता है कोई जो टॉपिक इस दायरे में आता है, कोई विषय जिसका उसने अपराध किया है या कोई गलत काम किया है, तो इसके तहत उस पर मुकदमा चलाया जा सकता है, ठीक है, या उसकी जांच की जा सकती है। अब बात करते हैं यहाँ पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, 1993 में, मानव संरक्षण अधिनियम 1993 के द्वारा। ध्यान रखिएगा, ठीक है, इस चीज़ को। संरचना की बात करें तो इसमें एक अध्यक्ष होता है और सदस्य होते हैं और चार पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। देखिए आपके पास बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो मनाया जाता है हर साल, वो जो मनाया जाता है दस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। मानवाधिकार दिवस जो है वो हर साल दस दिसंबर को मनाया जाता है, तो ध्यान रखिए दस दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है हर साल। इसकी संरचना क्या होती है, एक अध्यक्ष होता है, अध्यक्ष के साथ एक सदस्य होते हैं और चार पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। सबसे पहली बात, अध्यक्ष कौन होता है, तो इसको ध्यान रखेंगे आप। देखिए मानवाधिकार आयोग का जो अध्यक्ष होता है वो सीजीआई होता है, रिटायर्ड सीजीआई, मतलब भारत के सुप्रीम कोर्ट जो का सुप्रीम कोर्ट जो है, तो भारत के उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश है रिटायर्ड, वही इसका अध्यक्ष होता है। तो सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, रिटायर्ड सीजीआई, ठीक है। सदस्य की बात करें तो इसमें जो सदस्य होते हैं उच्च यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो कार्यरत भी हो सकते हैं और सेवानिवृत्त न्यायाधीश भी यानी कि रिटायर्ड जजेस भी हो सकते हैं, और जो समय कार्यरत है यानी कि अपने ड्यूटी पे हैं वो भी इसके सदस्य हो सकते हैं। चार पूर्णकालिक सदस्यों में कौन-कौन होते हैं? चार पूर्णकालिक सदस्यों में सबसे पहले राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष होगा, यानी कि अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष, अनुसूचित जनजाति आयोग का अध्यक्ष और राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष। तो एस सी एस टी आयोग के अध्यक्ष, ठीक है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष और राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष। तो चार पूर्णकालिक सदस्य होते हैं। कार्यकाल की बात करें, पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले होता है, इनका कार्यकाल होता है। अब बात करते हैं केंद्रीय सूचना आयोग की, ठीक है। और इसके बाद जो सबसे जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके पास अभी चलने वाला है लोकपाल का, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चंस कई बार पूछे जा रहे हैं, पूरा हिस्ट्री डिस्कस करने वाला हूँ आज इसकी, ठीक है। केंद्रीय सूचना आयोग की जो स्थापना हुई थी इस, 2005 में हुई थी, यानी कि आपके पास आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत। राइट टू इंफॉर्मेशन कब आया था? 2005 में आया था, ठीक है। इसके तहत केंद्रीय सूचना आयोग की भी स्थापना की गई थी। केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य आयुक्त एवं अन्य इसमें सूचना आयुक्त होते हैं, जिनकी सबकी नियुक्ति जो होती है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। लेकिन जो मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त जो पूरी संख्या इनकी होनी चाहिए वो दस होनी चाहिए, दस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखें इस पॉइंट को, ठीक है। राष्ट्रपति द्वारा इसकी इनकी नियुक्ति की जाती है, तो प्रधानमंत्री या विपक्ष के नेता एवं प्रधानमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट मंत्री भी यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं लोकपाल क्या होता है। अब इसके बारे में मैंने लिखा हुआ नहीं, यहाँ पे स्थापना यहाँ पे मैंने छोड़ा हुआ है, अध्यक्ष क्या होता है, सदस्य क्या होता है, तो सब सारी मैं आपके साथ आज डिस्कस करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करते हैं लोक लोकपाल होता क्या है, ठीक है। लोकपाल के बारे में अगर ओम्बुड्समैन इसको बोलते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर स्थापना की बात करें तो भारत में पहला जो लोकपाल आया है 19 मार्च 2019 को। 19 मार्च 2019 को पहला लोकपाल भारत में आया है, ठीक है। भारत का पहला लोकपाल कब बना है? 19 मार्च 2019 को। लोकपाल और लोकायुक्त दो शब्द हमारे पास आते हैं, तो लोकपाल क्या होता है और लोकायुक्त क्या होता है ये चीज़ समझ लीजिए। बाकी इसका फिगर संरचना जो होगी यानी कि स्ट्रक्चर जो होगा, क्या क्या उसके सदस्य होंगे वो सेम रहेगा, ठीक है। अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो पहले लोकपाल की बात कर लेते हैं। तो लोकपाल जो होता है वो सेंट्रल में होता है। कहाँ पर होता है? सेंट्रल में होता है, केंद्रीय सरकार में होता है। और लोक लोकायुक्त की बात करें तो हर स्टेट में ही होता है, ठीक है, यानी कि स्टेट लेवल पर होता है। अब बात करते हैं हम लोकपाल के बारे में पढ़े तो लोकपाल में सदस्य की संरचना क्या होती है? तो सबसे पहले एक अध्यक्ष होता है और सदस्य होते हैं। सदस्य कितने होते हैं? आठ सदस्य होते हैं। कितने सदस्य होते हैं? आठ सदस्य होते हैं। आठ सदस्यों में हमारे पास जो सबसे पहली बात अगर बात करें यहाँ पे तो आठ सदस्यों में चार तो होते हैं न्यायिक और चार होते हैं गैर न्यायिक, ठीक है। चार क्या होते हैं? न्यायिक सदस्य होते हैं और चार होते हैं गैर न्यायिक सदस्य होते हैं लोकपाल की नियुक्ति में, ठीक है। अब लोकपाल की नियुक्ति में चार गैरिक चार गैर न्यायिक होते हैं और चार गैर न्यायिक होते हैं। तो न्यायिक में तो चार सीधी सी बात है आपके पास मानवाधिकार आयोग के सदस्य यानी कि न्यायिक जो आने वाले हैं वो यानी किसी भी हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज हो सकते हैं या प्रेजेंट टाइम में जो उस पद पर कार्यरत हैं वो जज हो सकते हैं। मतलब सीधी सी बात है कि न्यायिक मतलब होता है कि वो जुडिशरी फील्ड से होना चाहिए, न्यायिक फील्ड से होना चाहिए, ठीक है। और चार गैर न्यायिक में तो जो आपके पास ऊपर ये पढ़ा आपने मानवाधिकार आयोग यानी कि S C S T O B C और महिला आयोग के अध्यक्ष, यानी कि एससी आयोग, एसटी आयोग और ओबीसी आयोग के अध्यक्ष और महिला आयोग के अध्यक्ष। तो चार सदस्य आपके यहाँ से होंगे, चार जो गैर न्यायिक कहलाएँगे और चार आपके न्यायिक जो होंगे वो आपके रिटायर्ड जजेस होंगे, ठीक है। तो ये आपका स्ट्रक्चर हो गया, मतलब एक अध्यक्ष होता है और चार आठ अन्य सदस्य होते हैं। आठ अन्य सदस्यों में चार गैर का, चार न्यायिक और चार गैर न्यायिक होते हैं। क्लियर? ये आपका होता है ओम्बुड्समैन का संरचना। अब बात करते हैं इसके बारे में कि लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है, ठीक है। सबसे पहली बात तो लोकपाल की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। कौन करता है? राष्ट्रपति। लेकिन राष्ट्रपति इस तरीके से नहीं करेगा कि हमारे जो आर्टिकल 74 जो होता है या आर्टिकल फिफ्टी, फिफ्टी फोर जो बताता है, 53, 54, 54 बताता है, आर्टिकल 53 ये कहता है कि जो भारत का जो कार्यपालिका जो होगी राष्ट्रपति में निहित होगी। और राष्ट्रपति की आर्टिकल 74 की बात करें तो वहाँ पे बोलता है कि जो प्रधान राष्ट्रपति कोई भी कार्य जो होता है उसके लिए मंत्रिपरिषद होगा और उसका जो कार्यकाल मंत्रिपरिषद जो होगा वो सलाह देने के लिए होगा राष्ट्रपति को। तो राष्ट्रपति कोई भी काम एकदम अपने अकॉर्डिंग नहीं करता है, एक मंत्रिपरिषद की सलाह के साथ करता है। तो राष्ट्रपति एकदम नियुक्त नहीं करता तो उसकी प्रक्रिया क्या होती है? चयन समिति एक बैठती है, सबसे पहले लोकपाल हो चाहे लोकायुक्त हो, ठीक है। लोकायुक्त के बारे में अभी आगे डिस्कस करूंगा, अभी मैं लोकपाल के बारे में बता देता हूँ। लोकपाल में जैसा है वैसा ही लोकायुक्त में भी है, बस जहाँ पे प्रधानमंत्री होगा वहाँ पे मुख्यमंत्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपके पास है कि आगे डिस्कस करूँगा इसके बारे में। तो चयन समिति में चार सदस्य होते हैं। सबसे पहली बात तो चयन समिति में चार सदस्य होते हैं जो प्रधानमंत्री और इनका जो अध्यक्ष, सबसे पहले तो चयन समिति का जो अध्यक्ष होता है, लोकपाल के जो चयन समिति का अध्यक्ष होता है वो होता है प्राइम मिनिस्टर होता है, प्रधानमंत्री। लोकपाल की जब नियुक्ति होती है उसके लिए सबसे पहले एक चयन समिति बनाई जाती है, एक कमेटी बनाई जाती है कि जो डिसाइड करेगी भारत का लोकपाल कौन होना चाहिए, ठीक है। तो उस समिति का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। अब चार नेता कौन कौन से होते हैं? चार नेता, पहला तो होता है लोकसभा का अध्यक्ष, ठीक है। दूसरा होता है विपक्ष का नेता, ठीक है, विपक्ष का क्या होता है, नेता होता है। तीसरी अगर बात करें तो भारत का सीजीआई यानी कि chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश, और अगर वो अनुपस्थित है तो उनके स्थान पर कोई भी नियुक्त किया, जो भी उन्होंने नियुक्त किया हुआ है उसी न्यायाधीश यानी कि उच्चतम न्यायालय का, ठीक है। और चौथा जो होता है राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, जो कि एक कानून का अच्छा ज्ञाता होना चाहिए, जो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो सबसे पहले आपने चार सदस्यों की जो चयन समिति होती है लोकपाल की, उसमें एक लोकसभा अध्यक्ष होता है, दूसरा विपक्ष का नेता होता है, तीसरी अगर बात करें सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता है, और चौथी अगर बात करें तो राष्ट्रपति द्वारा कोई भी एक कानून का अच्छा ज्ञाता जो होगा, कानून की उनकी नज़र में कानून का एक अच्छा ज्ञाता हो, उसको नियुक्त किया जाएगा, ठीक है। सीजीआई अगर नहीं है तो सीजीआई अपनी जगह पे किसी को भी नियुक्त कर सकता है या अपनी जगह पे किसी भी उस समिति का सदस्य बनवा बनवा सकता है, ठीक है। तो ये था लोकपाल के बारे में, ठीक है। अभी लोकपाल का इतिहास आपके साथ डिस्कस करूँगा। अब देखिए मैं थोड़ा एक बार डिस्कस कर लेता हूँ लोकायुक्त क्या होता है, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया कि लोकायुक्त क्या होता है यहाँ पे। तो लोकायुक्त की जो नियुक्ति, जो सबसे पहली बात तो लोकायुक्त कहाँ पर होता है? राज्य में होता है। लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। लेकिन अगर लोकायुक्त की बात करें तो इसमें कौन करेगा? राज्य का पहला नागरिक कौन होता है? राज्यपाल होता है। तो ऑब्वियसली क्या कौन करेगा फिर? राज्यपाल करेगा। थोड़ा सा समझ लीजिए आप इस चीज़ को, ठीक है। लोकपाल की नियुक्ति राज्यपाल करता है। अब राज्यपाल तो एकदम नहीं करेगा, वो भी पूरी सिफारिश के साथ करेगा या पूरी कमेटी की रिपोर्ट आएगी तब करेगा। तो इसमें सबसे पहले यहाँ पे भी चयन समिति बनती है। चयन समिति का चयन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो सबसे पहली बात जैसे हमने अपने ऊपर पढ़ा कि लोकपाल में चयन समिति का अध्यक्ष कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर होता है। तो राज्य की अगर बात करेंगे तो लोकायुक्त की तो कौन होगा फिर? सीएम होगा। अब दूसरा, अब वहाँ पे चार सदस्य होते हैं। चार सदस्य में पहला होता है लोकसभा का अध्यक्ष, तो यहाँ पे कौन होगा फिर? विधानसभा का अध्यक्ष, ठीक है। दूसरा अगर बात करें यहाँ पे जो हमारे पास जो है लोकसभा के अध्यक्ष की बात, तो यहाँ पे विधानसभा अध्यक्ष हो गया। दूसरा आता है विपक्ष का नेता, ठीक है। तीसरा आता है जो हाई कोर्ट है उस राज्य का, तो हाई कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश हो वो आएगा। और चौथा जो होगा वो राज्यपाल के द्वारा किसी भी एक व्यक्ति को नियुक्त किया जा सकता है। तो सेम वही सिचुएशन थी, वहाँ राष्ट्रपति नियुक्त करता है और राष्ट्रपति एक सदस्य नियुक्त करता है, यहाँ पे राज्यपाल नियुक्त कर रहा है तो राज्यपाल एक सदस्य नियुक्त करेगा। बाकी वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट यानी कि सेंट्रल में हो रहा है तो सबसे बड़ी बात वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट होगी, तो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। अब यहाँ पे हो, हो रहा है राज्य के लिए तो उस राज्य का हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। विपक्ष का नेता वहाँ पे भी सेम था, यहाँ पे भी सेम था, यानी कि जो विधानसभा का विपक्ष का नेता वहाँ पे लोकसभा होता है, यहाँ पे विधानसभा होता है, यहाँ पे विधानसभा का स्पीकर होता है, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर अध्यक्ष होता है, यहाँ पे सीएम अध्यक्ष होता है, ठीक है। तो देखिए कुछ भी अलग नहीं है, थोड़ा सा आपको समझना है, बाकी सब सेम है, ठीक है। अब देखिए इसमें इनका कार्यकाल के बारे में अगर बात कर दो तो इसमें जो ओम्बुड्समैन या लोकपाल या लोकायुक्त का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले हो, सेम वही सिचुएशन होती है, ठीक है। पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष जो भी पहले होता है वही चीज़ इसका होता है। अब इसका इतिहास के बारे में अगर हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे, तो इतिहास इसका क्या रहा है इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं इसमें, ठीक है। सबसे पहले ओम्बुड्समैन कब आया था, फिर इसके बाद मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ इसके बारे में। इसका क्षेत्र क्षेत्र कौन कौन से इसके अधिकार में आता है, कहाँ कहाँ तक इसका पूरा राइट क्या क्या इसके पास दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो भारत में सबसे पहले अगर बात करें लोकपाल शब्द की, तो सबसे पहले लोकपाल शब्द की जो चर्चा की गई थी वो एल एम सिंघवी ने इसका प्रयोग किया था। किसने किया था? एल एम सिंघवी ने सबसे पहले लोकपाल शब्द की का यहाँ पर प्रयोग किया था भारत में, ठीक है। लोकसभा में सबसे पहली बार लोकसभा में 1968 में ये एक्ट लाया गया था, पर दुर्भाग्य रहा है कि तब से हुआ 2019 में वो लॉन्च, ठीक है, या जो 2019 में इसको पेश पारित हुआ। तो लोकसभा में सबसे पहले चौथी लोकसभा चल रही थी उस समय 1968 की अगर हम बात करें तो उस समय चौथी लोकसभा थी, ठीक है। तो 1968 में सबसे पहली बार लोकसभा में लोकपाल बिल लाया गया, लेकिन यहाँ पे कुछ कारणों के कारण वो पास नहीं हो पाया, ठीक है। देन उसके बाद 1971, 1971 के बाद 1977, 1985, 1989, 1996, 1998 और फिर उसके बाद ये लाया गया 2001 में। तो देखिए इतनी सारी इसने यहाँ पे जर्नी की हुई है। 1968 से स्टार्ट हुआ और 2019 में जाकर ये पारित हो रहा है। तो ये भारत के का दुर्भाग्य के हैं या उसकी प्रक्रिया के हैं, कुछ भी बोल सकते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो 2001 में ये फिर से पेश किया गया। 2001 में पेश होने के बाद तब भी ये पारित नहीं हुआ। देन उसके बाद फिर से अगस्त 2011 में, अगस्त 2011 में फिर से ये लोकसभा में पेश किया गया और फिर से कुछ संशोधन करने बाकी रह गए थे, फिर इसको संशोधन के लिए फिर से इसमें कुछ संशोधन किए गए। तो प्रॉपर तरीके से 22 दिसंबर 2011 को पूरे और संशोधन, जितने भी संशोधन हुए हैं, सारे संशोधन जो भी उसमें करेक्शन करने थे, उन सब करेक्शन के साथ इसको लोक लोकसभा में लाया गया 22 दिसंबर 2011 को। देन 22 दिसंबर 2011 को जब संशोधनों के साथ लोकसभा में लाया गया तो 27 दिसंबर 2011 को उसको मंजूरी दे दी गई। 27 दिसंबर 2011 को लोकसभा ने इसे पास कर लिया। अब बात आती है मई 2012 में। मई 2012 में राज्यसभा ने एक चयन समिति बनाई, यानी कि सीधी सी बात है, पहले तो मई 2012 में राज्यसभा के पास गया है, लोकसभा ने तो पेश पास कर दिया था, उसने राज्यसभा के पास भेजा है, ठीक है। देखिए संसदीय कार्रवाई किस तरीके से होती है, संसदीय कार्य किस तरीके से किए जाते हैं, और लोकसभा का पूरा का पूरा वीडियो मैंने दो चीज़ें, दो वीडियोज़ उसमें दिए हुए हैं, जो मैंने संघ की विधायिका के दो पार्ट दिए हुए हैं, आप वहाँ से डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। प्रॉपरली आप पूरा का पूरा समझ सकते हैं कि किस तरीके से कोई भी एक्ट बनता है और कहाँ कहाँ क्या क्या प्रक्रियाएं होती है, ठीक है। अभी इसमें वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, उसको मैं पहले ही समझा चुका हूँ, तो आप उसे देख लीजिएगा। तो मई 2012 में राज्यसभा के पास जब दिसंबर सबसे पहले 27 दिसंबर 2011 को लोकसभा ने पास किया और राज्यसभा के पास भेज दिया। तो राज्यसभा ने मई 2012 में एक चयन समिति बनाई, एक चयन समिति बनाई, ठीक है, एक चयन समिति बनाई 2012 में। चयन समिति बनाने के बाद जब चयन समिति के पास भेजा गया तो चयन समिति ने नवंबर 2012 में अपनी रिपोर्ट दे दी। जो भी उसे उसमें संशोधन करना था, जो भी जो भी उसमें नई कोई प्रक्रिया डालनी थी या कुछ भी चीज़ें उसे करनी थी, उसने अपना पूरा संशोधन के साथ वापस राज्यसभा में भेज दिया। देन उसके बाद 17 दिसंबर 17 दिसंबर 2013 फिर से इसको एक साल पूरा लग गया।
राज्यसभा ने इसको पारित करके या राज्यसभा ने इसे पास कर और फिर इसको भेज दिया है लोकसभा के पास। अब क्या होता है, जब दोनों सदनों के पास, जब दोनों सदन मंजूरी दे दें, दोनों सदनों से पारित हो जाता है, तब कोई भी एक्ट क्या होता है, राष्ट्रपति के पास जाता है। तो राष्ट्रपति के पास फिर इसको संशोधनों के साथ लोकसभा के पास भेजा गया अठारह दिसंबर को, फिर से 2017 के बाद 2013 को लोकसभा ने संशोधन सहित इसको पारित कर दिया। जो भी संशोधन राज्यसभा ने किए थे उन्होंने डायरेक्टली उसको उसी तरीके से पास कर लिया और उसी तरीके से अपने पास रख लिया। और देन उसके बाद एक जनवरी 2014 को, एक जनवरी 2014 को ये बिल गया राष्ट्रपति के पास। ठीक है, एक जनवरी 2014 को लोकपाल बिल जो है राष्ट्रपति के पास भेजा गया। देन 19 मार्च, तभी भी इसमें पाँच साल लगी है इसको आने में। ठीक है, तो 19 मार्च 2019 को भारत का पहला लोकपाल के लिए या पहला लोकपाल नियुक्त किया गया। और पहले लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया? लोकपाल पिनाकी चंद्र घोष को नियुक्त किया गया। ठीक है, तो ये भारत का इतिहास था जो हुआ है लोकपाल के लिए। और अगर बात करें विश्व की, तो सबसे पहले लोकपाल का जो पहला जो रहा है वो स्वीडन में रहा है और 1809 में सबसे पहले स्वीडन ने इसको स्टार्ट किया था लोकपाल की बात अगर करें हम यहाँ पे तो। ठीक है, अब देखो लोकपाल की नियुक्ति होने के बाद उसको हटाया जाएगा, क्या किया जाएगा, किस तरीके से होगा, तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है। तो लोकपाल या लोकायुक्त जब नियुक्त किया जाता है तो उसके बाद उनको हटाया नहीं जा सकता है और ना ही उनका ट्रांसफ़र किया जा सकता है, जैसे कि हमारा सीजीआई की सिचुएशन में होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सिचुएशन में यही होता है, लेकिन उसको महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है, है ना। यही चीज़ हम पढ़ते हैं। महाभियोग क्या होता है वो मैं राष्ट्रपति के बारे में समझा चुका हूँ, राष्ट्रपति पद में समझा चुका हूँ, आप वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। राष्ट्रपति का महाभियोग और सीजीआई का महाभियोग, क्यों ये महाभियोग नहीं कहलाएगा सीजीआई का या लोकपाल का, उसके बारे में मैं आपके पास जब न्यायपालिका का टॉपिक होगा मैं तब समझाऊंगा उसके बारे में। ठीक है, क्योंकि जो राष्ट्रपति के लिए सिर्फ महाभियोग का जो एग्जैक्ट जो प्रयोग किया जाता है वो सिर्फ राष्ट्रपति के लिए किया जाता है। किताबों में हमें देखने के लिए, पढ़ने के लिए मिलता है कि जो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का अगर हटाना है तो आ, या मुख्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाना तो महाभियोग द्वारा ही हटाया जाएगा। लेकिन उनकी महाभियोग प्रक्रिया कहाँ पे आके अटक जाती है और वो कहाँ डिफरेंट होता है राष्ट्रपति के लोक महाभियोग से और न्यायपालिका यानी कि उच्च सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या और भी जैसे न्यायाधीश होते हैं उनसे क्यों डिफरेंट है, कहाँ पे डिफरेंट हो जाता है, कहाँ पे कमी आ जाती है, कहाँ पे वो चीज़ अटक जाती है कि इसको महाभियोग नहीं बोला जा सकता है, उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगा न्यायपालिका के टॉपिक में। ठीक है, अब ये तो था हमारे पास जो मेन तौर पे जो अब इसका काम क्या होता है, लोकायुक्त का काम क्या क्या होता है। तो लोकायुक्त का जो मेन तो तौर पे जो काम होता है, भ्रष्टाचार पर रोक लगाने हेतु निष्पक्ष जांच के लिए लोकपाल का गठन किया जाता है।
ठीक है, तो भ्रष्टाचार को रोकने के लिए प्रॉपरली बिना पक्षपात के निष्पक्ष वो न्याय दे सके या जांच कर सके, इसके लिए लोकपाल का गठन किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि लोकपाल के सदस्य, मैंने अभी आपको बताया कि कौन-कौन नहीं हो सकते हैं, उसकी कार्रवाई क्यों नहीं होगी या कौन-कौन सदस्य इसके नहीं हो सकते हैं। पहली बात, कोई भी नेता इसका सदस्य नहीं होता है, ध्यान रखिए आप, कोई भी नेता सदस्य नहीं होता है। मैंने आपको भी ऊपर बताया था इसके बारे में। कोई भी नेता मतलब चाहे वो संसद का हो, संसद का हो या राज्य विधानसभाओं का सदस्य हो, बिल्कुल नहीं होगा। पंचायत या निगम का कोई भी सदस्य होगा, पंचायती राज का यानी कि पंचायत में कोई सदस्य है या पंचायत राज में कोई सदस्य है या निगम, नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद, किसी में भी वो सदस्य है, उसका सदस्य नहीं बन सकता है। ठीक है, नैतिक भ्रष्टाचार, अगर कोई भ्रष्टाचार में पहले किसी पर दोष पाया गया, उस पर कोई भी कानूनन कार्रवाई हुई है, वो सद-, इसका सदस्य नहीं होगा। 45 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति लोकपाल का सदस्य नहीं हो सकता है। राज्य एवं केंद्र सरकार की नौकरी से हटाए गए व्यक्ति और राज्य एवं केंद्र प्रदेश में या कि सॉरी राज्य एवं केंद्र सरकार के अंडर अगर कोई भी नौकरी से किसी भी कारणवश हटाया गया, देखिए नौकरी से हटाने के कारण क्या होता है, किसी भ्रष्टाचार करते हुए पा, पा, पाया गया हो या कोई उसने अपराध किया तभी जाके हटाएगी सरकार, बिना बात के तो हटाएगी नहीं। तो ये ऊपर पॉइंट मैं पहले समझा चुका हूँ कि नैतिक भ्रष्टाचार में अगर कोई भी व्यक्ति पाया जाता है तो उसे इसका सदस्य नहीं बनाया जाएगा। 45 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति इसका सदस्य नहीं हो सकता है। कोई भी नेता, अगर बात करें संसद का, संसद हो गया, राज्य विधानसभा हो गई, या इवन वो पंचायत का या नगर निगम का ही सदस्य क्यों ना हो, वो भी इसका सदस्य नहीं हो सकता है। ठीक है, या किसी भी व्यक्ति को अगर नौकरी से हटाया गया है, किसी भी कारण पर बर्खास्त, उसको सरकारी नौकरी से बर्खास्त किया गया है, वो इसका सदस्य नहीं हो सकता है। ठीक है, अब इसमें देखिए, अब ये तो बात आती है हमारे पास कि कौन सदस्य बन सकते हैं, कौन नहीं बन सकते हैं, क्या-क्या सदस्य होते हैं, इसका हिस्ट्री मैंने आपके पास बताया। ठीक है, अब बात करते हैं इसका कार्यकाल, कार्य होता क्या है, अधिकार कहाँ तक सीमित होता है। तो लोकपाल जो होता है इसके अंतर्गत सभी केंद्रीय कैबिनेट के मंत्री भी आते हैं, सारे मंत्री आते हैं, किसी भी सदन का हो सकता है, राज्यसभा का भी हो सकता है, लोकसभा का भी हो सकता है। अब जब केंद्रीय मंत्री आ रहे होंगे तो ठीक है, तो अब लोकायुक्त, जब लोकायुक्त की बात करते हैं, अगर लोकायुक्त की बात करेंगे बाकी सेम चीज़ें सारी वही होंगी। ठीक है, कि कोई भी विधानसभा सदस्य या कोई भी इस तरीके से उसका सदस्य नहीं हो सकता है और नैतिक भ्रष्टाचार पाया गया व्यक्ति सदस्य नहीं हो सकता है, पैंतालीस वर्ष से कम का व्यक्ति सदस्य नहीं हो सकता है। लेकिन बात अगर लोक लोकायुक्त की करेंगे तो राज्य विधानसभाओं के जो भी कैबिनेट मंत्री हैं वो सारे उसके दायरे में आएंगे, यानी कि अगर वो कभी भी भ्रष्टाचार करते हुए पकड़े जाते हैं तो उन पर पूरी की पूरी कार्रवाई करने का या उनके खिलाफ जांच करने का पूरा का पूरा अधिकार इनके पास होता है। मतलब ए बी सी डी कोई भी इसके इसमें जांच के अंतर्गत सबकी जांच की जा सकती है। सरकार के द्वारा जो भी, जैसे कि एनजीओ होते हैं ना, सरकार द्वारा जैसे एनजीओ हो गया, कोई ट्रस्ट हो गया, इस तरीके से जो कि सरकार से आर्थिक सहायता प्राप्त करता है और लोगों की सहायता के लिए करता है ना, एनजीओ वगैरह यही करते हैं ना, दूसरे की हेल्प के लिए करते हैं। और एक जो पैसा वगैरह कहाँ से मिलता है उनको, सरकार से मिलता है, तो वो भी सारे इसके अंतर्गत आएंगे, ठीक है। उसका सचिव, डायरेक्टर जो भी होता है, जो जितने भी ट्रस्ट हैं, एनजीओ वगैरह जो भी हैं, वो सारे इसके अंतर्गत आएंगे। अब यहाँ पे बात करें अगर न्यायपालिका, तो न्यायपालिका और जो सेनाएं हैं, आर्म्ड फोर्सेस जो हैं, उन्हें लोकपाल या लोकायुक्त से बाहर रखा गया है, मतलब वो इसके दायरे में नहीं आती हैं। न्यायपालिका और सेनाएं जो हैं वो लोकपाल के दायरे में नहीं आती हैं। अंतर्राष्ट्रीय, अब यहाँ तक देखिए क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय समझौते होते हैं, संधियाँ होती हैं, ठीक है। आंतरिक या जो बाह्य सुरक्षा के लिए जो भी काम किए जाते हैं, अंतरिक्ष तथा जो परमाणु संबंधी जो भी कार्यक्रम के अलावा इनको छोड़कर जो भी विषय प्रधानमंत्री के पास आते हैं, ठीक है, के, के अलावा अन्य विषयों पर जो प्रधानमंत्री भी इनको छोड़कर, इन सारी चीज़ों को छोड़कर प्रधानमंत्री की तरफ जो भी कार्य होंगे वो भी जांच के दायरे में आएंगे। सिर्फ जांच के दायरे में कौन से नहीं आते हैं? न्यायपालिका नहीं आता है, सेना नहीं आती है, अंतर्राष्ट्रीय जो भी संधियां होती है वो नहीं आता है, आंतरिक बाह्य सुरक्षा क्या है वो इसके दायरे में नहीं आएगा, अंतरिक्ष एवं परमाणु संबंधी जो भी कार्यक्रम होते हैं वो इसके दायरे में नहीं आते हैं, क्योंकि अभी सारे डिपार्टमेंट होते हैं किसके पास है? प्रधानमंत्री के पास होते हैं। इन डिपार्टमेंट को छोड़कर प्रधानमंत्री के पास जो भी अन्य विषय होते हैं सारे के सारे लोकपाल के दायरे में आते हैं। अब अगर प्रधानमंत्री पर कभी इस पर मान लीजिए कोई प्रधानमंत्री से रिलेटेड कोई ऐसी चीज़ आ गई है तो उस पर जांच करने का एकदम डायरेक्ट जांच होगी या कुछ अलग उसका प्रोसेस होगा, तो उसके लिए थोड़ा कुछ अलग प्रोसेस होता है। मान लीजिए कभी प्रधानमंत्री से कोई गलती हो जाती है तो प्रधानमंत्री पर जांच शुरू करने से पहले लोकपाल की बेंच में एक बैठक होगी, जिसमें जिस बैठक में उस बिल का या उस जो भी एक्ट जो या जो भी हम बात करते हैं कि जिसके कारण वो वहाँ पे बैठी हुई है, जो बैठक वहाँ पे बुलाई गई है, उसका दो बटे तीन बहुमत से फैसला लेना अनिवार्य होगा, तभी जाके आगे की कार्रवाई की जा सकती है। अब इसमें आम जनता का क्या अधिकार होता है ये चीज़ समझ लीजिए। तो आम जनता के लिए सीधी सी बात है कि कोई भी व्यक्ति लोकपाल से शिकायत कर सकता है सही होने पे, ध्यान रखिए इस चीज़ को, ठीक है। गलत होने पे कार्रवाई भी हो सकती है अगर गलत पाया जाता है। सही यानी कि कोई भी व्यक्ति लोकपाल में शिकायत कर सकता है। शिकायत कैसी होगी, सही है या गलत है, ये लोकपाल तय करेगा। शिकायत अगर सही है तो कार्रवाई की जाएगी, और शिकायत अगर मान लीजिए गलत पाई जाती है, अगर किसी ने गलत तरीके से शिकायत की हुई है तो शिकायत को निरस्त कर दिया जाता है, ठीक है। और जिसने गलत शिकायत की है उस व्यक्ति के प्रति क्या होगा, उस व्यक्ति के अगेंस्ट कानूनी कार्रवाई की जा सकती है।
ठीक है, आप दोषी व्यक्ति के जैसे कि उसको हटा देना है, ठीक है, या उसका ट्रांसफ़र करवा देना है, या कोई भी उसमें कार्रवाई की जा सकती है, या पूरी तरीके से उसको बर्खास्त किया जाएगा नौकरी से, तो कोई भी कार्रवाई वहाँ पर की जा सकती है लोकपाल के जरिए। ठीक है, यही कार्य अगर बात करें लोकायुक्त के भी हैं राज्य में। ठीक है, तो ये था आपके पास लोकपाल और लोकायुक्त का पूरा हिस्ट्री, और यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मैंने यहाँ पे इसको ज़्यादा ऐड नहीं किया है, मैं डायरेक्टली आपको इसको समझा रहा हूँ। अगर इसमें आपको कोई भी अगर ईयर वगैरह कोई भी अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कोई भी मिस्टेक है या तो कोई भी चीज़ आपके पास यहाँ पे लगती है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताइएगा। ठीक है, वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताएं, और कितना यूज़फुल आपके लिए वीडियो रहते हैं इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। और साथ ही जो भी वीडियोज़ आपको अच्छे लगते हैं और आप इसको शेयर करने की कोशिश करें, लाइक ज़रूर करें और वीडियो पूरा देखें, क्योंकि जब नॉलेज आप पूरा लेना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखना ही पड़ेगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जल्दी मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।